हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सब? तो चलिए आज बनाते हैं ट्रेंड orange tea. इसे बनाने के लिए आपको एक orange लेना है। orange के पार्ट को आपको अलग कर देनी है। ध्यान रहे आप यहाँ वहाँ इसे कट ना करें, बीच से ही कट करें इसे। इस रेसिपी को अगर आपने एक भी बार नहीं ट्राई किया है तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अच्छी टी बनकर तैयार होती है। मुझे तो यकीन ही नहीं हुआ कि इतनी अच्छी चाय तो आप जो डेली पीते हैं तो उसका स्वाद इतना अच्छा नहीं आएगा जितना अच्छा orange का टी बनकर तैयार होता है। तो आप ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा और मेरी वीडियो को भी फुल वाच दीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक भी कर दीजिएगा। तो चलिए अभी देखिए orange के कटोरी बनकर तैयार हो गए हैं टी बनने के लिए। अब इसमें काफ़ी सारे होल कर देने हैं। देखिए मैं यहाँ पर सुई की सहायता से होल कर रही हूँ और मुझे तो खुद नहीं पता था कि पता नहीं कैसे बनकर तैयार होंगे, लेकिन बनने के बाद ना इसका स्वाद बहुत ही बहुत ही अच्छा आया। अब orange की जो बल्ब है ना, उसे भी आपको अलग करके साफ़ कर लेने हैं अच्छे से। अब एक पेन में एक कप पानी, एक टेबल स्पून शुगर यानी चीनी और एक कटोरी जो भी orange है, orange को आपको डाल देना है। इन्हें दो तीन मिनट तक पका लेना है। अब पकने के बाद orange से बनी कटोरी के ऊपर आपको पानी डालनी है। बस बूंद बूंद टपकने से बन गए आपके orange tea. तो मेरी वीडियो आप सबको कैसे लगी ज़रूर बताइएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक।